नमस्कार दोस्तो राजन मोनीटर के बिल्कुल नए फ्रेस और इक्साइटेड एपिसोड में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज के इस वीडियो में आपको बताएंगे नेट फिलिक्स कस्टमबर के अरसे आप बात कैसे कर सकते हैं जी यहाँ बिल्कुल सही सुना आपने नेट फिलिक्स कस्टमबर के अरसे बात कर सकते हैं So नेट फिलिक्स कस्टमबर के अरसे बात कैसे करना है इस वीडियो को देखने के बाद आपका पूरा डौट किलियर हो जाएगा सो हेलो गाइज मेरा नाम है राजन आप देख रहे हैं राजन मोनीटर चाइनल को तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो शुरू करने से पहले आप लोग से प्लीज रिक्वेस्ट है हमारे चाइनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए क्योंकि मैं आप लोगों के लिए रोज इसी तरह के इंपोटेंट टॉपिक से रिलेटेड वीडियो जलाते रहता हूँ सो आपको मैं बता दू कि नेटफिलिक्स कर टंबर के अर से आप सिंपली दो तरीका से बास कर सकते हैं गूगल पे सर्च करके नेटफिलिक्स डॉट इन और आप के जड़िये तो सिंपली हम आपको एक जड़िये नेटफिलिक्स कर से लाइव बात कर दिखाते हैं तो आजिए हम नेटफिलिक्स को उपेन करते हैं जैसे ही हम netflix को open करते हैं आप देख सकते हैं simply हम home page पे आ गए हैं फिर नीचे में यहाँ पे side में more लिखा मिल जाएगा three dot का symbol मिलेगा simply आपको इस पे click करना है जैसे ही आप इस पे click कीज़ेगा कुछ इस तरह का interface देखने को मिल जाएगा फिर नीचे में simply यहाँ पे help लिखा मिल जाएगा simply इस help पे आपको click करना है जैसे ही आप इस help पे click कीज़ेगा कुछ इस तरह का देखने को मिल जाएगा यहाँ देख सकते हैं find online help लिखा है और नीचे में simply आपको call का chat का symbol मिल जाएगा मैं आपको बता दू कि आप इसमें chat के जड़िये भी बात कर सकते हैं और call से तो हम simply आपको call से बात करके दिखाते हैं तो इसके लिए simply call पे click करते हैं जैसे इस call पे click करते हैं कुछ इस तरह का देखने को मिल जाएगा simply call पे click करना है मैं आपको बता दू कि आपका internet चालू होना चाहिए तब ही आप call लगा सकते हैं I hope कि मैंने आपको पूरी details में बता पाया हूँ कि netflix customer care से लाइब बात कैसे कर सकते हैं वीडियो अच्छी लगी होगा तो लाइक कीजिएगा मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए जाएगा